पाँच नदियों की धरती punjab में शायद पहली बार चुनाव भी पंचकोणीय होंगे। जैसे जैसे चुनाव की तारीख 20 फरवरी करीब आ रही है वैसे वैसे चुनाव सरगर्मियां भी बढ़ती जा रही हैं, पार्टियों के बीच भी और पार्टियों के भीतर भी। इस पंचकोणीय मुकाबले में तीन नए गठबंधन के उभरने से मतदाताओं की भी मुश्किलें बढ़ती नजर आ रही हैं। पर इन्हीं मुश्किलों और काफी अटकलों के बाद congress आखिरकार आज punjab में होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए अपने मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार की घोषणा करेगी। इस पद के लिए दो शीर्ष नाम punjab के वर्तमान सीएम चरणजीत सिंह चन्नी और punjab प्रदेश congress कमेटी के अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू के लिए प्रतिस्पर्धा कर रहे हैं। की घोषणा राहुल गांधी आज दोपहर करीब दो बजे लुधियाना में वर्चुअल रैली में करेंगे। मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी और congress की राज्य इकाई के प्रमुख नवजोत सिंह सिद्धू पार्टी के लिए मुख्यमंत्री का चेहरा बनने के मुख्य दावेदार हैं। हालांकि दोनों ने गांधी को आश्वासन दिया है कि जो भी चुना जाएगा वे फैसले पर खड़े होंगे। इस पर नवजोत सिंह सिद्धू ने कहा कि गांधी जो भी फैसला करेंगे उससे वे सहमत होंगे। बिना फैसले के कुछ भी बड़ा हासिल नहीं हुआ। punjab को स्पष्टता देने आए हमारे अग्रणी प्रकाश राहुल जी का हार्दिक स्वागत। सभी उनके फैसले का पालन करेंगे, सिद्धू ने ट्वीट किया। जब पूर्व मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह ने पार्टी से इस्तीफा दिया तो सिद्धू को शीर्ष पद पर काबिज होने की उम्मीद थी। हालांकि चन्नी को आला कमान में लाया गया था। कई लोगों का मानना था कि चन्नी विधानसभा चुनाव तक ही सीएम बने और उसके बाद सिद्धू अगले मुख्यमंत्री हो सकते हैं। हालांकि पिछले छह महीने में चन्नी शीर्ष पद के लिए गंभीर दावेदार के रूप में उभरे और उन्होंने खुद कहा है कि लोगों ने उनके काम को पसंद किया है, अब उन्हें सीएम पद के लिए समर्थन करेंगे। punjab में आम आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री पद के चेहरे भगवंत मान ने congress पर कटाक्ष किया और कहा कि भले ही पुरानी पार्टी एक के बजाय दस सीएम चेहरों की घोषणा कर दे, लेकिन वह सरकार नहीं बना पाएगी। बहरहाल अब इंतजार करते हैं और देखते हैं congress का अगला सीएम चेहरा कौन होगा।